ये मांग होनी चाहिए भगवान से की हे प्रभू तेरे चर्णों की धूल में मैं मिल जाऊं बस आस यही कहीं दूर ना जाऊं मेरे रदय में समर्पन का भाव जाग जाए मैं अपने आपको आपके चर्णों में समर्पित कर दू और ध्यान रखिए समर्पन जो होता है ये निर्भे बना देता है समर्पन जब व्यक्ति की जीवन में आता है तो व्यक्ति निर्भे निडर हो जाता क्योंकि उसे पता है उसे समहालने वाला कोई है जैसे कोई व्यक्ति छोटे से बालक को हवा में उच्छालता है खिलाने के लिए उसको आनन्द देने के लिए उसको लेके गोद में आकाश में हवा में उचालता रहता है और वो बालक हवा में जाता हुआ भी हसरा होता है जबकि वो आकाश में उसे डर लगना चाहिए कि अगर इसने छोड़ दिया तो गिर गया तो लेकिन उसे पता है कि ये मुझे समाल लेगा ये नीचे खड़ा है तो ये हाथ पकड़के खड़ा है और ये मुझे समाल लेगा यही विश्वास है यही भरोसा है और यही भक्ती है पता है कि मेरा भगवान मेरे साथ खड़ा है और वो मुझे कभी गिरने नहीं देगा और गिरा भी तो सम्हा लेगा स्वयम वो सम्हा लेगा समर्पन से क्या होता है कहते हैं कि एक गाय को मारने के लिए बाग उसके पीछे भागता है तो गाय आगे-ागे भागती है वो पीछे-पीछे वो बिचारी जान बचा के जैसे तैसे भागती-भागती, सामने एक कीचड भरा तालाब था, दलल थी उसमें, मतलब पानी नहीं था इतना, उसमें गुज गई, तो भाग भी पीछे-पीछे गुज गया उसको खाने के लिए, दोनों भीतर चले गए, अब अंदर जाके कीच पर भाग निकलने की कोशिश कर रहा है, पर गाय चुपचाप खड़ी, और उसको कोई चिंता नजर नहीं आ रही कि ये चिंतत है या घबराई हुई है, वो चुपचाप जहां फसी वही खड़ी, तो भाग ने उस गाय से पूचा, तु घबरा क्यों नहीं रही, मैं भी प तु भी फसी, मैं तो कोशिश कर रहा हूँ, कैसे निकलू, कैसे यहां से भागू, तो गाय ने कहा कि गबराने का काम तेरा है, क्यों, क्योंकि तुझे यहां से कोई निकालने आने वाला नहीं है, क्योंकि तेरा कोई मालिक नहीं है, पर मेरा मालिक है, और शाम को जब समय पर घर नहीं पहुचूंगी तो डूडता डूडता यहां आएगा और मुझको यहां कीचड से निकाल करके लेकर जाएगा। इसलिए जीवन में मालिक का होना आवश्रक है कि कभी रास्ता भी भटक जाएं तो डूडता हुआ हमें खोजता हुआ आजाएं। मालिक ही नहीं होगा तो बचाएगा कौन। और मालिक कौन है? सब कुछ है जब मालिक उसे बना दिया तो फिर उसके हाथ में छोड़ दो। दीन बंदू दीना नात मेरी डोरी तेरे हाथ